तो हेलो फ्रेंड्स, देखिए आज हम लोग कोई cake की नई डिज़ाइन सीखने तो नहीं जा रहे हैं, लेकिन बहुत ही ज़रूरी हम लोग जानकारी इस वीडियो में ले लेने जा रहे हैं, जो कि है cake को स्मूथ करने के बारे में और बिल्कुल sharp edge बनाने के बारे में। तो वीडियो पूरी देखिए और cake का sharp edge banana सीखिए। अगर आप नहीं बना पाते हैं तो ये वीडियो आपके लिए बहुत हेल्पफुल होने जा रही है। तो देखिए मैंने यहाँ पर एक chocolate cake बनाने के लिए लेयरिंग कर लिया है। चार लेयर मैं इस chocolate cake का बनाऊंगी। और देखिए यहाँ पे लेयरिंग करने के बाद एकदम जो चौथा वाला जो हमारा लेयर था उसको मैंने यहाँ रख दिया। और अब मैं आपको दिखला रही हूँ कि यहाँ पे हम लोग क्रीम को कैसे फिल कर रहे हैं। देखिए जहाँ आपको जो स्पॉन्ज है वो उबड़ खाबड़ नज़र आता है, वहाँ आप क्रीम से इसको साइड में बराबर करिए और ऊपर भी क्रम कोटिंग हम लोग कर रहे हैं। देखिए तो फ्रेंड्स यहाँ अभी मैं क्रम कोटिंग कर रही हूँ क्रीम के साथ। क्रम कोटिंग करना हमारे cake के लिए ज़रूरी होता है और अगर आप ये नहीं करते हैं तो फाइनल आइसिंग में आपको बहुत ज़्यादा प्रॉब्लम होगी और सारे क्रम्स जो हैं वो फाइनल आइसिंग में होने के बाद दिखलाई पड़ेंगे, ऊपर ऊपर आ जाएंगे और बार बार आप उसको हटाएंगे लेकिन उससे कुछ भी फ़ायदा नहीं होगा। तो क्या करें, आप पहले कर लें क्रम कोटिंग। तो यहाँ मैं वही कर रही हूँ और गैप्स जो गैप वगैरह है उसको मैं भर ले रही हूँ और जहाँ ऊंचा नीचा है उसको भी क्रीम से यहाँ बराबर कर रही हूँ। अगर आप स्पॉन्ज का लेयर बनाने के बाद आपके साथ भी ऐसा होता है तो आप ऐसे क्रीम से पहले उसको चिकना कर लीजिए, बराबर कर लीजिए हर जगह से। तो इस तरह से देखिए मैंने ऊपर भी लगा दिया और एक साइड में मेरा दबा हुआ cake है तो इसलिए थोड़ा सा क्रीम और लगा करके यहाँ मैंने इसको बराबर करने की कोशिश की है। देखिए और साइड में भी हम लोग सारे गैप को और ऊंचा नीचा जहाँ भी लगे उसको हम लोग भरेंगे। और यहाँ नीचे भी देखिए गैप है तो नीचे भी हम लोग पैलेट नाइफ से क्रीम को लगाएंगे। तो ये प्रोसेस बहुत ज़रूरी है। अगर आप बहुत अच्छी सी आइसिंग चाह रहे हैं अपने cake के लिए तो ये ज़रूर करिएगा और इस तरह से गैप्स को भरते हुए क्रम कोटिंग ज़रूर कर लीजिएगा, जिससे कि आप परफेक्ट आइसिंग कर पाएंगे। अब देखिए हम लोग आइसिंग करने जा रहे हैं फाइनल और पाइपिंग बैग से ही क्रीम को लगा रही हूँ। चाहे तो आप यहाँ पैलेट नाइफ से भी लगा सकते हैं। इस तरह से लगाने से आपको मेहनत भी कम लगेगा। तो देखिए यहाँ पर मैंने पाइपिंग बैग से ऊपर तक लगा लिया है और अब पैलेट नाइफ से मैं किस तरह से काम कर रही हूँ वो आप देखिए फ्रेंड्स और सीखिए। तो पैलेट नाइफ से हम लोग हल्का हल्का दबाते हुए इसको सब तरफ से थोड़ा स्मूथ कर लेंगे।
और ये जो चीज़ मैं अभी कर रही हूँ, जो कि फ़ाइनल आइसिंग करना और बिल्कुल sharp edge banana, तो फ्रेंड्स ये आप देखते देखते ही सीखिएगा। देखने के बाद आपको इसका प्रैक्टिस करना होगा और उसके बाद करते करते आप बिल्कुल परफेक्ट बनाना सीख जाएंगे। देखिए कुछ इस तरह की स्टिफ पीक की आपकी क्रीम होनी चाहिए अगर आप बिल्कुल sharp edge banana चाह रहे हैं तो बिल्कुल स्टिफ पीक की ऐसी क्रीम आपकी होनी चाहिए जो कि स्पैचुला में अगर उठाएं तो इधर उधर खुद से ना बहे या घसके। तो ये बिल्कुल स्टिफ पीक की क्रीम ऐसी ही होती है कि अगर आप स्पैचुला से उठाएंगे तो वैसी ही रहेगी और अगर आप बोल को पलट भी देंगे तो भी वैसी ही रहेगी। तो व्हिप क्रीम बनाने की वीडियो मेरे चैनल पर है, जाकर देख सकते हैं। और यहाँ देखिए पैलेट नाइफ से मैंने ऊपर क्रीम को लगा रही हूँ और जहाँ जहाँ भी हमें दरार या तो हमें कम ऊंचा नीचा लगे वहाँ क्रीम से हम लोग ऊपर बराबर करेंगे। और यहाँ पर मैंने स्क्रैपर लिया है और स्क्रैपर में कोई भी डिज़ाइन बना हुआ नहीं है, बिल्कुल चिकना सा स्क्रैपर है जिससे कि हम लोग बिल्कुल इसको सीधा रखते हुए घुमाएंगे। तो देखिए जहाँ जहाँ भी आपको खाली खाली लग रहा है ना, वहाँ आप क्रीम को फिर से लगा लीजिए। तो जहाँ जहाँ भी खाली है वहाँ लगाने के बाद फिर से मैं स्क्रैपर को चला रही हूँ। और देखिए स्क्रैपर को हमने चला दिया, दो या तीन बार आप ऐसा कर सकते हैं जिससे आपका साइड का सारा गैप भर जाएगा और बराबर हो जाएगा सब। अब ऊपर पैलेट नाइफ से कुछ इस तरह से बाहर से अंदर की तरफ कर रही हूँ। देखिए यहाँ पर थोड़ा गड्ढा रह गया है तो इसको हम लोग क्रीम यहाँ पे पैलेट नाइफ से लगा के और कोशिश करेंगे सब जगह एक समान बराबर रहे, ऊंचा नीचा ना हो, कहीं पर मतलब कि दबा हुआ ना लगे। तो इसलिए आप वहाँ वहाँ क्रीम लगाइए जहाँ आपको लग रहा है दब गया है वहाँ क्रीम नहीं है। और इस तरह से पैलेट नाइफ से आपको काम करना है। और हाँ, पैलेट नाइफ को बीच-बीच में साफ़ करते रहना है, वरना आपका स्मूथ नहीं हो पाएगा ठीक से। तो फ्रेंड्स कुछ इस तरह से घुमाते हुए टर्न टेबल को हम लोग इस काम को कर रहे हैं और जहाँ जहाँ हमें दबा हुआ लग रहा है वहाँ क्रीम लगा के बराबर कर ले रहे हैं। और अब आप देख सकते हैं कितना ज़्यादा स्मूथ लग रहा है और बिल्कुल ऊपर से sharp edge आप देख पा रहे होंगे। इस तरह से हमने sharp edge बना लिया। और इस cake को मैंने chocolate फ्लेवर में बनाया था, तो गनाश डाल के भी आपको दिखलाती हूँ कि जब हमारा sharp edge का cake बनता है तो बिल्कुल प्रोफेशनल लुक देता है वो। और कस्टमर आपका cake जब देखेंगे बिल्कुल प्रोफेशनल ही आपको कहेंगे, इतना अच्छा sharp edge देखने के बाद।
बहुत ही अच्छा लगता है। और इस तरह से देखिए मैंने गनाश को गिराया था, chocolate गनाश को, और उसके बाद जो भी एक्स्ट्रा वाला गनाश है उसको आप हटाने के बाद देखिएगा कितना ज़्यादा सुंदर लगेगा ये cake. तो ये cake मैंने chocolate फ्लेवर में चिल्ड्रंस डे के लिए ही बनाया था। और अब आप देख सकते हैं मैंने एक्स्ट्रा वाला गनाश हटा दिया था और कुछ इस तरह से हैप्पी चिल्ड्रंस डे लिखा था और इस cake को बनाया था। और इस cake को बनाने के टाइम पे कस्टमर ने मुझे इमेज भेज दिया था और वैसे ही मुझे बनाना था। आप देख सकते हैं sharp edge बनने की वजह से हमारा cake कितना सुंदर लुक दे रहा है। अगर कहीं से भी ऊपर दबा हुआ रहता, टेढ़ा मेढ़ा दिखलाई पड़ता, अच्छा नहीं लगता फ्रेंड्स। तो इस तरह से आप sharp edge बना सकते हैं और खूबसूरत खूबसूरत cake डिज़ाइन कर सकते हैं। तो उम्मीद करती हूँ कि ये वीडियो आपके लिए हेल्पफुल रहेगी। अगर आपके कोई भी सवाल हैं तो आप कमेंट सेक्शन में पूछ सकते हैं दोस्तों। और जो दोस्त मेरे नहीं जुड़े हैं अभी तक चैनल से, वो ज़रूर से जुड़ जाइएगा। तो चलिए मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में फिर से। Thank you.